Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपको दिसंबर और जनवरी के हरियाणा के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बताऊंगा। जल्दी हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोस के अपडेट पाने के लिए study zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, एनीमिया मुक्त या एनीमिया फ्री हरियाणा मिशन की ब्रांड एम्बेसडर किसे घोषित किया गया है? तो इसमें आंसर होगा मिस वर्ल्ड मानुषी छिल्लर को एनीमिया मुक्त हरियाणा मिशन के ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सब्सिडी शुगर योजना के अंतर्गत किन श्रेणियों को लाभ मिलेगा? तो इसमें आंसर होगा हरियाणा सब्सिडी शुगर योजना के अंतर्गत बीपीएल यानी बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा से नीचे वाली श्रेणियों और अंत्योदय अन्न योजना से संबंधित परिवारों को लाभ मिलेगा। हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर की अगुवाई में हरियाणा की राज्य सरकार ने सब्सिडी शुगर योजना की घोषणा की है और हरियाणा की राज्य सरकार हर महीने सब्सिडी वाली चीनी बीपीएल के परिवारों को वितरित करेगी। हरियाणा सब्सिडी शुगर योजना इससे पहले केवल अंत्योदय अन्न योजना से संबंधित परिवार ही इस योजना का लाभ उठा सकते थे। इसमें एक किलो चीनी तेरह रुपये प्रति किलोग्राम और एक लीटर सरसों तेल पर बीस रुपये प्रति लीटर का हैफेड के तहत लाभ मिलेगा और लाभ का वितरण एक जनवरी 2018 से शुरू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरपथ हरियाणा किससे संबंधित है? तो इसमें आंसर होगा हरपथ हरियाणा टूटी सड़कों के बारे में शिकायत करने से संबंधित है। हरियाणा की सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने के लिए हरियाणा सरकार ने नई पहल करते हुए हरपथ हरियाणा मोबाइल ऐप लॉन्च की है। इस ऐप के आने के बाद आम जनता को सरकारी कार्यालयों में जाकर टूटी सड़क के बारे में शिकायत करने की जरूरत नहीं है। सड़क की फोटो ऐप पर डालने से ही शिकायत संबंधित विभाग में चली जाएगी। इस ऐप को किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन से निःशुल्क गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है। इस मोबाइल ऐप की खास बात यह है कि इसमें प्रदेश की सभी सड़कों की जियो टैगिंग की गई है। इस मोबाइल ऐप को डाउनलोड करने के बाद संबंधित मोबाइल यूजर को स्वयं को इस पर रजिस्टर कराना होता है और रजिस्ट्रेशन के बाद फ़ोन में जीपीएस ऑन किया जाना चाहिए ताकि संबंधित मोबाइल यूजर की लोकेशन आइडेंटिफाई हो सके। स्वयं को रजिस्टर करने के बाद यदि व्यक्ति सड़क के क्षतिग्रस्त होने की शिकायत करना चाहता है तो वह मोबाइल ऐप में कंप्लेंट का ऑप्शन दिया गया है और वह कंप्लेंट कर सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ऑफ डिजाइन का कैंपस हरियाणा में कहां पर खुला? तो इसमें आंसर होगा वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ऑफ डिजाइन का कैंपस हरियाणा के सोनीपत में खुला और यह इंडिया की पहली डिजाइन यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भावान्तर भरपाई योजना किससे संबंधित है? तो इसमें आंसर होगा भावान्तर भरपाई योजना फसलों के मूल्य से संबंधित है। भावांतर का मतलब है भाव अंतर, यानी भाव के अंतर की भरपाई। कई बार किसानों की बम्पर पैदावार होने से उसकी फसल का उपयुक्त दाम मंडी में नहीं मिलता है और वह ट्रांसपोर्टेशन के खर्च को नहीं उठाना चाहता, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का खर्च होने के पश्चात मंडी में उसको उसकी लागत का मूल्य नहीं मिलता। इस भाव के अंतर को पाटने के लिए सरकार द्वारा भावान्तर भरपाई योजना शुरू की गई है ताकि फसलों को एक संरक्षित मूल्य मिल सके। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है कि भावान्तर भरपाई योजना सबसे पहले किस राज्य में लागू की गई? तो इसमें आंसर होगा भावान्तर भरपाई योजना सबसे पहले हरियाणा राज्य में लागू की गई, जिसमें टमाटर, प्याज, आलू और गोभी की सब्जियों सब्जियां शामिल है। टमाटर के लिए चार सौ रुपये प्रति क्विंटल, आलू के लिए चार सौ रुपये प्रति क्विंटल, गोभी और प्याज के लिए पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से भरपाई की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर ने भावान्तर भरपाई योजना की शुरुआत कहां से की? तो इसमें आंसर होगा भावान्तर भरपाई योजना की शुरुआत करनाल के गांगर गांव से की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mrs India pride of nation 2017 का ताज किसने जीता? तो इसमें आंसर होगा Mrs India pride of nation 2017 का ताज मुंबई की मयंका पटेल और गुरुग्राम की पूनम गौर ने जीता। ग्रुप ए श्रेणी में मयंका को विजेता घोषित किया गया। ग्रुप ए में 21 से 34 वर्ष की उम्र की लड़कियों ने भागीदारी की थी, जबकि ग्रुप बी में 34 से 45 साल पूनम को ताज पहनाया गया और समारोह ग्लैमर गुड़गांव द्वारा आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य में पेंशन में कितनी बढ़ोतरी की गई है? तो इसमें आंसर होगा दो सौ रुपये। हरियाणा सरकार ने नया साल शुरू होने से पहले प्रदेश के नागरिकों को पेंशन बढ़ाकर बड़ा तोहफा दिया। सरकार ने सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की ओर से दी जा रही सभी प्रकार के भत्ता व पेंशन में दो सौ रुपये की बढ़ोतरी की है। यह पेंशन नवंबर माह से बढ़ी हुई मिलेगी।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल के निर्देश पर इस संबंध में सभी समाज कल्याण अधिकारियों को विभाग से पत्र जारी हो चुके हैं। प्रदेश में वृद्धावस्था सम्मान भत्ता जो अब तक सोलह सौ रुपये मिलता था, वह अब अठारह सौ रुपये महीना मिलेगा। और निराश्रित बच्चों को अब सात सौ रुपये के बजाय नौ सौ रुपये प्रति माह सहायता के रूप में दी जाएगी। इसी प्रकार सभी में पेंशन बढ़ाकर दो सौ रुपये बढ़ा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक हब कहां पर बनेगा? तो इसमें आंसर होगा उत्तर भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक हब महेंद्रगढ़ के नांगल चौधरी में बनेगा। दुबई स्थित आरपी ग्रुप ऑफ कंपनीज ने हरियाणा में integrated multi modal logistic hub विकसित करने के लिए महेंद्रगढ़ के नांगल चौधरी में integrated multi modal logistic hub में निवेश करने की पेशकश की है। इस परियोजना का उद्देश्य माल के ढुलाई में लगने वाले समय को कम करना है और इसे उत्तर भारत का सबसे बड़े लॉजिस्टिक हब के रूप में विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी मंडी कहाँ स्थापित की जा रही है? तो इसमें आंसर होगा एशिया की सबसे बड़ी मंडी गन्नौर में स्थापित की जा रही है और गन्नौर सोनीपत में है और इसमें फल और सब्जियों की यह सबसे बड़ी मंडी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैपनिंग हरियाणा 2018 का आयोजन कहां पर होगा? तो इसमें आंसर होगा हैपनिंग हरियाणा 2018 का आयोजन गुरुग्राम में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम की शाखा हरियाणा में कहां पर खुलेगी? तो इसमें आंसर होगा फरीदाबाद के गांव नवादा तिगांव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में विश्व मृदा दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन कहां पर किया गया? तो इसमें आंसर होगा झज्जर जिले के गांव बीड़ सुनारवाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोहान्सबर्ग में हुई कॉमनवेल्थ कुश्ती चैंपियनशिप में सुशील कुमार और साक्षी मलिक ने कौन सा पदक जीता? तो इसमें आंसर होगा स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में किसे शपथ दिलवाई गई है? तो इसमें आंसर है डॉक्टर पवन कुमार को। हरियाणा के राज्यपाल कप्तान सिंह सोलंकी ने डॉक्टर पवन कुमार को हरियाणा राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में पद व गोपनीयता की शपथ दिलवाई। हरियाणा लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या चेयरमैन के अलावा आठ हो गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने किस अस्पताल की जमीन लीज खत्म की है? तो इसमें आंसर होगा हरियाणा सरकार ने फोर्टिस अस्पताल की लीज खत्म की है। हरियाणा के गुरुग्राम स्थित फोर्टिस अस्पताल में डेंगू पीड़ित एक सात साल की बच्ची के इलाज में 18 लाख का बिल वसूलने और उसके बाद भी बच्ची की जान ना बचा पाने के मामले में हरियाणा सरकार के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कड़ी कार्रवाई करते हुए अस्पताल की जमीन की लीज रद्द करने के आदेश दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने धान की पराली से इथेनॉल बनाने के प्लांट को मंजूरी दी है? तो इसमें आंसर होगा हरियाणा राज्य सरकार ने। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है कि हरियाणा में धान की पराली से इथेनॉल बनाने का प्लांट कहां पर लगेगा? तो इसमें आंसर होगा पानीपत में। हरियाणा सरकार ने राज्य में धान की पराली तथा अन्य फसलों के अवशेषों से इथेनॉल बनाने के लिए पानीपत जिले में एक प्लांट लगाने को मंजूरी प्रदान की है। सरकार के इस कदम से जहां प्रदूषण में कमी आएगी, वहीं किसानों की फसलों के अवशेषों की बिक्री होने से मुनाफा भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में असेसमेंट एग्जाम में कौन सा जिला प्रथम रहा? तो इसमें आंसर होगा असेसमेंट एग्जाम में महेंद्रगढ़ जिला प्रथम रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में किस कक्षा में एडमिशन के लिए आधार कार्ड जरूरी किया गया है? तो इसमें आंसर होगा नर्सरी कक्षा के लिए। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel study zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।